नमस्कार। 1916, ये कोई मैं किसी सन की बात नहीं कर रहा हूँ, ये आंकड़ा है राजसमंद में वर्तमान में एक्टिव कोरोना केसेस का। हालांकि हमेशा हम पॉजिटिव नेगेटिव के आंकड़ों से बताते हैं, ये इसलिए बता रहा हूँ 1916 एक लंबे समय के बाद आंकड़ा 2000 के नीचे आया है, तो हमको इसी तरह से सतर्क और सकारात्मक रहना है, इन आंकड़ों को ख़त्म करना है। नए पॉजिटिव आए हैं 105 और जो लोग ठीक हुए हैं कोरोना से वो संख्या है दो सौ तिरसठ। तो बस इसी तरह से डटे रहना है। थोड़ा आगे बढ़ते हैं। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहां तमाम तरह की चीज़ें मिलती है, सकारात्मक नकारात्मक, तमाम नकारात्मक खबरें भी मिलती है, आपस में राजनीतिक बहस मिलती है, अपने अपने दावे मिलते हैं, मगर उनके बीच में कहीं कुछ अच्छी खबरें भी मिलती है। उनमें से किसी एक अच्छी खबर से आपको रूबरू करवाता हूँ। राजसमंद में एक अच्छा ग्रुप है, काफ़ी फेमस है, जेसी ग्रुप। उनका एक व्हाट्सअप ग्रुप भी है। जेसी ग्रुप ने थोड़े समय पहले, इस कोरोना काल में ही थोड़े समय पहले अपने एक अच्छे सदस्य को, एक सक्रिय सदस्य को खो दिया। कुछ समय तक सोशल मीडिया में श्रद्धांजलियों का एक दौर चला था, पर अब उसके काफ़ी समय बाद कल एक बार वो ग्रुप फिर से उस व्यक्तित्व के लिए सक्रिय हुआ। एक मैसेज आता है कि अब वो चले गए मगर हमें उनका सहारा बनना है, हमको एक सपोर्ट करना है। एक मैसेज आता है, गौरव प्रजापति डालते हैं और एक राशि लिख के भेजते हैं कि इक्कीस हज़ार रुपये मेरी तरफ से, और वहाँ से ये कारवां शुरू होता है। हमारा राजसमंद नगर परिषद के पार्षद लच्छू भाई उसमें जुड़ते हैं, फिर उसमें राजसमंद सभापति अशोक जी टांक जुड़ते हैं, फिर राकेश प्रजापति जुड़ते हैं, भाजपा के पूर्व पार्षद विजय बहादुर जैन जुड़ते हैं, और इस तरह से ये जो कारवां चलता है वो आगे बढ़ता है। और देखते ही देखते महज एक दिन में तकरीबन तीन से साढ़े तीन लाख रुपए इस मैसेज के सहारे इकट्ठे हो जाते हैं। बड़ी खूबसूरत बात यह है कि किसी ने पैसे मांगे नहीं, किसी ने मदद मांगी नहीं, यहाँ किसी ने एक दूसरे को कहा नहीं कि आप करो, सब कुछ अपने मन से हुआ। ये खबर बताना इसलिए ज़रूरी समझता हूँ कि अगर हम चाहें तो इस सोशल मीडिया के माध्यम से कुछ ऐसी पहल कर सकते हैं, कुछ ऐसे एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं जो न केवल एक दूसरे को आपस में जोड़े रखें, बल्कि जो इस प्रकार से हादसे होते हैं उनके परिवार को यह एहसास दिला सके कि हम आप आज भी आपके साथ हैं।
हम आप आज भी आपका संबल बने हुए हैं। जो चले गए उनकी दो बेटियों का जिक्र उस ग्रुप में होता है, क्योंकि उसके कुछ चैट्स मैंने पढ़े हैं, तो उसमें जिस जिसने भी मदद की उन्होंने एक बात ज़रूर कही है कि भविष्य में भी जब भी उनकी बेटियों को कोई ज़रूरत पड़ेगी हम मदद करेंगे। ये अच्छी पहल है, अच्छा प्रयास है और इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जेसी ग्रुप को। ये खबर इसलिए दिखा रहा हूँ कि यहाँ से हम प्रेरणा ले सकें। इससे आगे चलते हैं। राजसमंद जिला मुख्यालय पर आज एक खबर बड़ी चर्चाओं में रही। खबर के एक हिस्से में राजसमंद के कुछ गौ सेवक थे, तो एक पक्ष राजसमंद के उपसभापति चुन्नीलाल जी पंचोली थे। बताया ये जा रहा है कि किसी गाय ने एक बछड़ा दिया और वो मालिक के संज्ञान में नहीं था, मालिक आसपास नहीं था और किसी भी प्रकार की वहाँ एक दुर्घटना की संभावना थी उस वक्त। आसपास के लोगों ने उसको संभाला, वहाँ गौ सेवक भी पहुँचे, सोनू जी और दीपक और ये लोग। तो बताया जा रहा है कि फिर मालिक भी आया, फिर उसमें उपसभापति जी आए और इन सब के बीच में उस गोवंश को लेकर कुछ चर्चाएं शुरू हुई, कुछ बहस हुई। उन्होंने गाय के मालिक को भी कहा कि इस प्रकार से नहीं छोड़ना चाहिए था, इस प्रकार से। यहाँ से जो बातें शुरू हुई वो धीरे धीरे थोड़ी आगे बढ़ी और तनातनी का मामला बन गया, बहस का मामला बन गया और सुनने में ये आ रहा है कि वहाँ पर हाथापाई भी हुई। इससे आक्रोशित फिर गौसेवक थाने में पहुँचे और जहाँ तक हमें जानकारी है तो वहाँ थाने में जब वो पहुँचे तो उसके बाद उपसभापति श्री chunilal pancholi भी वहाँ पहुँचे। उन्होंने वहाँ पहुँचकर मामले को समझाइश की कोशिश की। उन्होंने ये स्वीकार किया, ये वीडियो भी चल रहा है कि उस वीडियो के माध्यम से भी ये स्वीकार किया कि कुछ वहाँ जो माहौल थोड़ा गर्मा गर्मी हो गई थी उसमें थोड़ा सा वो अपने पर नियंत्रित नहीं कर पाए, तो उसके लिए उन्होंने माफ़ी भी मांगी। तो इस तरह से वो मामला वहाँ सुलझ गया।
सुबह सुबह जो शिफा मोहल्ला के अंतर्गत चुनीलाल जी भाई साहब जो कि उपसभापति है राजसमंद के और सोनू जी जो गौ सेवा के हेतु काम करते हैं, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग के तहत इन दोनों में बातचीत हुई, जिसके बाद उपसभापति भाई साहब जो है उन्होंने सोनू भाई पे हाथ उठाया और हम यहाँ पर थाने के अंदर है और हमारा यही निवेदन है उपसभापति साहब से कि हम सब आपके लिए प्रजा है आपकी, आप किसी एक वार्ड को लेकर और आप इस तरीके से इस इस तरीके से व्यक्ति विशेष को लेकर आप पक्षपात नहीं कर सकते। और भाई साहब का ये कहना है कि भाई हो सकता है मेरे से गर्मा गर्मी में कुछ गलत हुआ है तो मैं उसके लिए आपसे माफ़ी मांगता हूँ। और भविष्य में ये भी आपसे चाहता हूँ कि कभी भी गौ सेवा के गौ सेवा के तहत अगर आपको कोई भी आवश्यकता अगर मेरी होगी मैं आपको संरक्षण प्राप्त करूंगा भाई साहब।
ये ये भाई साहब को बोलने दो। सब एक है बेटा।
हाँ।
सोनू सोनू हमारे रमेश जी बहू जी के परिवार से है और ये दीपक है, मेरे वार्ड में ही है। ये भी अच्छी तरह जानता है कि लॉकडाउन के अंदर जितनी गौ सेवा के अंदर चारा डालना, कहाँ कहाँ नहीं डालना, जाके हम डाल के आए हैं। और जो मेरे से आज जो घटनाक्रम हुआ अभी गर्मा गर्मी के बीच में, जो गाय भी उमेश ढोली की थी, तो उसकी गाय भी आ गई, तो मैंने ये निवेदन किया था गाय दे दो यार, गरीब आदमी ये का था तो, लेकिन उनका कहना था हम तो गौशाला देंगे। अच्छी बात है, इनकी इनके विचार भी अच्छे हैं कि आवारा गाय घूमती तो गौशाला के अंदर देनी चाहिए।
आवारा नहीं, आजाद है भाई साहब।
देखो सुनो,
बोला तो नहीं यार
आवारा नहीं है, आवारा शब्द गलत है,
हाँ,
अरे बच्चे में मत बोलो।
आवारा गाय नहीं है,
मेरी बात सुनो, आजाद है ये कह दो भले।
आवारा नहीं है, गलत शब्द है।
चलो मेरे हाथ से कोई गलती हुई आपको ठेस पहुंची हो तो मैं समय याद ना करता हूँ और हमेशा मैं गौ सेवा के साथ हूँ। मेरे से जो भी काम बन पड़ेगा गाय गौ माता के लिए तत्पर हूँ और गौ माता के लिए कभी chunilal pancholi पीछे नहीं सरकेगा, मेरा वादा है।
अच्छी बात है कि इस कोरोना काल में वैसे ही सभी लोग बहुत परेशान हैं, तो कोर्ट कचहरियों के चक्कर और थाने और इन सबसे दूर ही रहे हम लोग। आपसी समझाइश समझाइश से इन्होंने मामला निपटाया, एक अच्छी बात है। और अब सभी से आग्रह है कि इस मामले को यहीं ख़त्म करें। मगर एक चीज़ हम सभी को सोचनी होगी कि जिस प्रकार से ये गौ सेवक शहर में डटे हुए हैं इस कोरोना काल में, हम सभी को इनका संबल बनने की ज़रूरत है। और अगर हम किसी पद पर हैं और प्रभावी लोग हैं तो हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा बड़ी हो जाती है। और इस इस वीडियो के माध्यम से मैं अब उपसभापति जी को एक आग्रह करूंगा। कुछ दिन पहले एक जानकारी हमारे आई थी कि यहाँ जो पशु चिकित्सालय है उसमें संपूर्ण व्यवस्था नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि अब chunilal pancholi थोड़ा सा डटे और वहाँ एक पशु चिकित्सालय में माकूल व्यवस्थाएं करवाएं, ताकि आ, कम से कम यहाँ की सक्रियता वहाँ आपके एक बेहतर परिणाम दे सके। खबरों में आगे चलते हैं। गत कुछ समय से कुछ पक्षियों के मारे जाने के, उनके शिकार की खबरें आ रही थी। तब से लेकर ही प्रशासन बड़े सक्रिय था। प्रशासन ने इरिगेशन डिपार्टमेंट, नगर परिषद, प्रशासन और वन विभाग, इन लोगों से मिलकर एक कुछ टीमों का गठन किया था और वो लगातार सक्रिय थी। उनकी सक्रियता का परिणाम आज देखने को मिले जब भाणा लवाना वाला जो छोर है वहाँ पर प्रशासन ने कुछ नाव जब्त की, कुछ जाल जब्त किए, कुछ ट्यूब और वो जो शिकारी यूज़ करते हैं वो जब्त किए हैं। तो ये अच्छी कार्रवाई है और यकीनन इस प्रकार की लगातार कार्रवाई इस झील में न केवल पक्षियों पर आने वाली आपदाओं को रोकेगी, बल्कि जो बेरोक टोक यहाँ लंबे समय से मछली मारी जा रही थी, मछली पकड़ी जा रही थी, उस पर भी एक नियंत्रण होगा। इससे आगे चलते हैं। बार एसोसिएशन में आज टीकाकरण हुआ। टीकाकरण पुनः शुरू हो चुका है, टीके आ चुके हैं और बार एसोसिएशन में टीकाकरण हुआ। तो बार एसोसिएशन के टीकाकरण के माध्यम से मैं सिर्फ इतना सा एक हल्के फुल्के नोट पर यह बात कहना चाहूँगा कि वकील लोग हमेशा जज के सामने एक दूसरे से तकरार करते हैं, मगर आज सभी एकमत होकर टीके लगवा रहे थे। इसका मतलब है कि टीकाकरण बड़ा ही ज़रूरी है, हम सभी को भी एकमत होकर ये टीके लगवाने हैं। इससे आगे एक वाक़या और बताता हूँ मैं आपको।
सेवा का हम क्यों कोशिश करते हैं कि एक एपिसोड किसी की सेवा से जुड़ा हुआ ज़रूर ले। अभी वर्तमान में जो कोरोना काल चल रहा है, कोरोना के पेशेंट्स के लिए एक इंजेक्शन मेथिलीन ब्लू, ये बड़ा ही उपयोगी हो रहा है। बताया जा रहा है कि इसके बाद जो राहत मिल रही है उन रोगियों को बड़ी फास्ट मिल रही है। कल ऐसा हुआ कि ये इंजेक्शन यहाँ ख़त्म हो गया। उस समय यहाँ से कैलाश जी निष्कलंक, कुलदीप सिंह गौड़ और सुनील माली, ये तीन लोग हाथों हाथ उदयपुर जाते हैं। वहाँ से तकरीबन 50 इंजेक्शन वहाँ से आपातकाल में ये तुरंत लेकर आकर आते हैं और यहाँ फिर उसके बाद आने से लेकर जिस जिसको भी आवश्यकता जिस प्रकार से पड़ रही है उनको निःशुल्क ये टीके वितरित कर रहे हैं। तो ये अच्छी बात है, अच्छा लगता है जब लोग इस प्रकार से डटे हुए हैं। अब चंद फोटो मैं आपको और बता देता हूँ आज सोशल मीडिया, क्योंकि मैं आज कलेक्ट कर रहा था। ये जितनी भी अब आप मेरे साइड में फ़ोटो देख रहे हैं, ये जो एक स्टेडियम का मामला चल रहा है भाणा में, ये वहाँ के वहाँ से जुड़ी हुई है और लोग अब उसके नाम तलाश रहे हैं कि इसका नाम क्या रखा जाए, अलग अलग अपनी राय दे रहे हैं। ये खबर दिखाने का मतलब सिर्फ इतना है कि मैं दोनों ही दलों के नेताओं से आग्रह करना चाहूँगा कि लोग उस स्टेडियम जिसकी अभी तक आधारशिला भी नहीं रखी गई है उसके नाम तक रखने लग गए हैं। मतलब लोग उस परिकल्पना से जुड़ चुके हैं, अपने ख्यालों में उस स्टेडियम को जीना शुरू कर दिया है और अपने सपनों में उस स्टेडियम को सोचना शुरू कर दिया है, स्टेडियम से जुड़ चुके हैं। तो कम से कम इस जुड़ाव को ज़िंदा रखें और जितना जल्दी हो, चाहे भाजपा चाहे कांग्रेस, इस स्टेडियम का निर्माण शुरू करें। अब आते हैं कल के जवाब पर। कल मैंने एक सवाल पूछा था कि जो राजसमंद के हाईवे पर भीम से लेकर देलवाड़ा तक और इस तरफ कुंवारिया तक जो टोल नाके हैं उनके समीपवर्ती गांव कौन से हैं, कौन से ऐसे गांव हैं जिनके नाम से उस टोल नाके को जाना जाता है। सही जवाब है जो भीम के सबसे नज़दीकी टोल है वहाँ बगड़ गांव है पास में। फिर जो गोमती हम क्रॉस करके आते हैं तो जो टोल आता है वो मांडावाड़ा टोल है, और जो आखिरी देलवाड़ा तक पहुँचते हैं तो वो नेगड़िया टोल है, और जो कुंवारिया से पहले टोल आता है वो रूपाखेड़ा टोल है। सही जवाब भेजा है सबसे पहले हमको हिम्मत जी पालीवाल, जावद राजसमंद के निवासी है, तो आपको बहुत बहुत बधाई, आज के आप विजेता हैं। अगला सवाल ये है, अब आपको बताना है कि जब राजसमंद जिला बना उसके शुरुआती फर्स्ट फाइव जिला कलेक्टर कौन थे। एक से लेकर पाँच तक जो जिला कलेक्टर रहे हैं राजसमंद जिला बनने के बाद, आपको उनके नाम हमें भेजने हैं। और एक आग्रह और है इसके साथ कि आ, क्योंकि हमारी जो टीम, मैंने पहले ही बताया था कि हमारे पास जब आते हैं ये एडिटिंग होकर हम आपको भेजते हैं तब तक काफ़ी देर हो जाती है। Facebook पर तो तकरीबन यूट्यूब पे आने के आधे घंटे बाद आता है, तो तब तक जो सही जवाब भेजने वाला होता है यूट्यूब से जो डायरेक्ट जुड़ा हुआ है वो भेज देता है। तो आपसे एक आग्रह है कि अगर आप इन सारी खबरों से अपडेटेड रहना चाहते हैं, इनसे जल्द जुड़ना चाहते हैं और इन प्रश्न और जवाब के विजेता बनना चाहते हैं तो Rajsamand Express को यूट्यूब पर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।